Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
इस सवाल में हमें दिया गया है a weather balloon is inflated with helium. ठीक है, the balloon has a volume of 100 metre cube and it must be inflated to a pressure of 0.10 atm. अब इसमें है if 50 litre gas cylinders of helium at a pressure of 100 atm are used, how many cylinders are needed. ठीक है, यानी कि एक weather balloon है जिसको जिसमें हम helium डालते हैं। अब जो बलून है उसकी वॉल्यूम है 100 मीटर क्यूब और उसको कितने प्रेशर पे हमें उसके अंदर हवा भरनी चाहिए, at a pressure of 0.10 atm। तो अगर 50 लीटर के गैस cylinders हम यूज़ कर रहे हैं at a pressure of 100 atm, तो हमें कितने cylinders चाहिए होंगे। ठीक है, तो हम पहले वॉल्यूम निकालेंगे helium का एट 0.10 atm। बलून का वॉल्यूम है इतना, हमें निकालना है helium का वॉल्यूम। ठीक है, तो volume of helium at 0.10 atm, इसमें हम फॉर्मूला लगाएंगे P1 V1 is equal to P2 V2। ठीक है, अब P1 कितना है हमारा 50, V1 है 100, cylinders का दे रखा है, P2 हमारा कितना है 0.1, तो V2 कितना आएगा हमारा, V2 will be equal to 5 into ten to the power 4 litres. ठीक है, अब volume available for the balloon कितना होगा। अब बलून के लिए कितनी वॉल्यूम अवेलेबल होगी उसके लिए हम क्या करेंगे, इसमें से हम फाइव, सॉरी, फिफ्टी सब्ट्रैक्ट कर देंगे। 50 क्यों सब्ट्रैक्ट करेंगे, क्योंकि 50 लीटर ऑफ गैस cylinders है, यानी कि जो helium के cylinders है वो 50 लीटर्स ले लेंगे, तो इससे हमें सब्ट्रैक्ट करना होगा। तो volume of, volume available for balloon, sorry, volume available for balloon कितनी होगी, 50000 minus 50, which is going to be equal to 49950 liters. ठीक है, अब बलून की वॉल्यूम कितनी है, 100 metre cube. Volume of balloon is 100 metre cube, यानी कि 100 मिलीलीटर। तो इसको भी हम मिलीलीटर्स में कन्वर्ट कर देते हैं, ये हो जाएगा 49.95 मिलीलीटर या फिर मीटर क्यूब। ये तो वॉल्यूम ऑफ बलून है 100 मिलीलीटर, पर बलून वॉल्यूम फॉर बलून कितनी है 49.95, यानी कि हमें कैसे, हमें कितने cylinders चाहिए होंगे, हमें दो cylinders चाहिए होंगे क्योंकि फिफ्टी, अराउंड 50 के ये है, तो 50 को एक सिलेंडर प्रोवाइड करेगा और 50 एम एल दूसरा सिलेंडर प्रोवाइड करेगा। ठीक है, तो हमें कितने cylinders चाहिए, 2।